चाणक्य समसामयिकी विशेष में आप सभी का स्वागत है। आज का विषय है नियर अर्थ ऑब्जेक्ट one five three two zero one two thousand W O one zero seven. इस विषय के अंतर्गत हम देखेंगे कि यह चर्चा में क्यों है। क्षुद्र ग्रह के बारे में बात करेंगे। क्या हमें इसके बारे में चिंतित होना चाहिए? क्षुद्र ग्रह प्रभाव और विक्षेपण आंकलन क्या है और क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं, इसके बारे में बात करेंगे। अंत में इस विषय से संबंधित प्रश्न पर हम विचार करेंगे। यह चर्चा में क्यों है? हाल ही में नासा ने पुष्टि की थी कि one five three two zero one two thousand W O one zero seven नाम का एक क्षुद्र ग्रह पृथ्वी के पास से गुजरने वाला है। नासा के अनुसार यह भारी क्षुद्र ग्रह काफी तेज रफ्तार से पृथ्वी की ओर बढ़ रहा है। नासा ने इसे नियर अर्थ ऑब्जेक्ट कहकर परिभाषित किया है, यानी यह धरती के करीब से जरूर गुजरेगा लेकिन टकराने की आशंका नहीं है। क्षुद्र ग्रह के बारे में इसका आकार तीन सौ सत्तर मीटर से लेकर आठ सौ बीस मीटर के बीच बताया जा रहा है। नासा के अनुसार इसे वर्ष दो हज़ार में खोजा गया था। एस्टेरॉयड की लंबाई लगभग दुबई की मशहूर इमारत बुर्ज खलीफा जितनी बताई जा रही है। बुर्ज खलीफा की ऊंचाई आठ सौ उनतीस मीटर है। यह नियर अर्थ ऑब्जेक्ट धूमकेतु और क्षुद्र ग्रहों का एक समूह है जो पास के ग्रहों के गुरुत्वाकर्षण द्वारा कक्षाओं में घूमता है और उन्हें पृथ्वी के आसपास प्रवेश करने की अनुमति देता है। ये वस्तुएं ज्यादातर बर्फ के धूल कणों से बनी होती हैं और कभी-कभी ये सूर्य के परिक्रमा करते हुए पृथ्वी के करीब पहुंच जाती हैं। इसे संभावित रूप से खतरनाक क्षुद्र ग्रह के रूप में भी सूचीबद्ध किया गया है। हालांकि यह बताया गया है कि एक सौ चालीस मीटर से बड़े किसी भी एस्टेरॉयड के पास अगले सौ वर्षों तक पृथ्वी से टकराने का कोई महत्वपूर्ण अवसर नहीं है। एक किलोमीटर या उससे अधिक व्यास के आकार के क्षुद्र ग्रह दुनिया भर में विशालकारी प्रभाव पैदा करने में सक्षम है। हर एक लाख वर्षों में एक बार हमारे ग्रह को प्रभावित करते हुए यह अत्यंत दुर्लभ है।
उदाहरण स्वरूप, सबसे अधिक डायनासोर प्रजातियों के अचानक विलुप्त होने का कारण दस किलोमीटर व्यास का बड़ा अंतरिक्ष पिंड छियासठ मिलियन वर्ष पहले हमारे ग्रह से टकराया था। क्षुद्र ग्रह प्रभाव और विक्षेपण आंकलन। एस्ट्रॉयड को विक्षेपित करने का अब तक का सबसे कठोर उपाय क्षुद्र ग्रह प्रभाव और विक्षेपण आंकलन है, जिसमें नासा के दोहरे क्षुद्र ग्रह पुनर्निर्देशन परीक्षण मिशन और यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी का हेरा शामिल है। नासा दोहरे क्षुद्र ग्रह प्रभाव परीक्षण अर्थात डार्ट अंतरिक्ष यान का निर्माण कर रहा है, जिसे दो हज़ार इक्कीस में लॉन्च करने की तैयारी है। हेरा, जो दो हज़ार चौबीस में लॉन्च होने वाली है, एस्ट्रॉयड के द्रव्यमान और विस्तृत गड्ढा आकार जैसे मापों को प्राप्त करने के लिए इसका निकट से सर्वेक्षण करेगा। हेरा से प्राप्त विस्तृत आंकड़े इस ऐतिहासिक टक्कर के घटनाक्रम को समझने में हमारी मदद करेगा, ताकि भविष्य में ऐसे अवांछित एस्ट्रॉयड को पृथ्वी से टकराव को रोका जा सके और पृथ्वी के भविष्य को सुरक्षित बनाया जा सके। क्षुद्र ग्रह क्या होते हैं? ये पथरीले और धातुओं के ऐसे पिंड हैं जो सूर्य की परिक्रमा करते हैं। ये लघु आकार के हैं और इन्हें ग्रह नहीं कहा जा सकता। इन्हें लघु ग्रह या क्षुद्र ग्रह या ग्रहिका कहते हैं। हमारी सौर प्रणाली में लगभग एक लाख क्षुद्र ग्रह हैं, लेकिन उनमें से अधिकतर इतने छोटे हैं कि उन्हें पृथ्वी से नहीं देखा जा सकता। प्रत्येक एस्ट्रॉयड की अपनी कक्षा होती है जिसमें ये सूर्य के इर्द गिर्द घूमते रहते हैं। इनमें से सबसे बड़ा क्षुद्र ग्रह सेरस है। इतालवी खगोलवेत्ता पियाजी ने इस ग्रह को जनवरी अठारह सौ एक में खोजा था। लोनार झील महाराष्ट्र के बुल्डाना जिले में स्थित एक खारे पानी की झील है। इसका निर्माण एक उल्का पिंड के पृथ्वी से टकराने के कारण हुआ था। आज का प्रश्न आज का प्रश्न है, क्षुद्र ग्रह प्रभाव और विक्षेपण आंकलन में शामिल है। कथन एक नासा, दो यूरोपीय अंतरिक्ष एजेंसी, तीन इसरो। उपरोक्त कूट की सहायता से सही उत्तर दे। विकल्प ए है केवल एक, विकल्प बी एक और दो दोनों, विकल्प सी एक और तीन, विकल्प डी इनमें से कोई नहीं। कमेंट सेक्शन में आप सभी के जवाब का इंतजार रहेगा। पिछले वीडियो में जो प्रश्न आपसे पूछा गया था उसका सही जवाब है विकल्प डी।
इसके साथ ही इस वीडियो को हम यहीं पर विराम देते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। धन्यवाद।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.